नमस्कार दोस्तों, मैं दीप्ति गुप्ता स्वागत करती हूँ आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल परीक्षा प्लस पर। तो आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं सीडीपी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके प्रीवियस ईयर पूछे गए हैं। आपकी आगामी यूपी टेट की जो 28 नवंबर को परीक्षा है उसमें आपको बहुत हेल्प हेल्पफुल साबित होंगे, क्योंकि आप अगर कोई भी एग्जाम देते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा जो रोल रहता है वो आपका प्रीवियस ईयर का रहता है, ठीक है। अगर आपने उनको अच्छे से सॉल्व किया है तो आप 50 परसेंट चीज़ों की भूमिका अपने मन में पहले से ही बना चुके होते हैं। क्लियर है आप सभी को? तो मेरे हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं आप सभी के लिए, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, आखिरी तक हमारे साथ बने रहिएगा। आज की वीडियो में हम लोग कुछ पेडागॉजी के क्वेश्चंस की चर्चा भी करेंगे, जिससे आप लोग ये समझ पाएंगे कि यूपी टेट में किस प्रकार के प्रश्न आपके पूछे जाते हैं, ठीक है। उससे भी पहले हम आपको ये बात बता देते हैं कि हमारी परीक्षा प्लस पर आपको सुपर टेट, यूपी टेट और CTET, एल टी ग्रेड इन सब का बैच प्रोवाइड किया जा रहा है। बहुत ही मिनिमम फीस रखी गई है आपकी। सुपर टेट का बैच आप सभी जैसा कि देख पा रहे होंगे एट नाइन नाइन में है, यूपी टेट का फोर नाइन नाइन में है और जबकि CTET का सिर्फ और सिर्फ फोर नाइन नाइन में आपको बैच प्रोवाइड किया जा रहा है, ठीक है। आपको एक अच्छे से अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराया जाएगा, वीडियो क्लासेस प्रोवाइड कराई जाएंगी। तो आप लोग एक बार डेमो लेके ज़रूर देखिएगा। मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी को ये ज़रूर पसंद आएगा, ठीक है। तो अगर पसंद आता है और अगर कोई इंक्वायरी करनी है तो आप इन नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। फाइनल है तो आ, डिस्कस करते हैं आज की वीडियो में क्वेश्चंस बिना अपने टाइम को गंवाए। तो पहला क्वेश्चन हमारा है कि डिसलेक्सिया जो हमारा होता है वो किससे संबंधित होता है, ठीक है। डिसलेक्सिया, ठीक है। तो आपको ये बात पता होनी चाहिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिसलेक्सिया, डिस्ग्राफिया, ऐसे इस तरीके के कई कुछ वर्ड्स हैं जो आपको याद करने पड़ेंगे कि, कि ये किस प्रकार से संबंधित हैं, ठीक है। पहला आपका ऑप्शन है मानसिक विकार से, दूसरा गणितीय विकार से, या पठन विकार से, या फिर व्यवहारिक विकार विकार से। तो गाइज़ ये मैं आपको बता दूं, ये जो है वो आपकी पठन विकार से संबंधित होता है, यानी कि डिसलेक्सिया में आप पठन विकार से संबंधित आपको बीमारी होती है। पठन विकार का मतलब होता है कि जैसे कि इंसान जो भी स्टूडेंट होगा वो क्या होता है कि एक तरीके से जैसे सौ लिखा है तो वह वह उसको वॉज पढ़ता है, ठीक है, मतलब पढ़ने में गलती करता है। क्लियर है आप सभी को? तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमारा कंप्लीट हो गया। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू है आपका पेडागॉजी से रिलेटेड क्वेश्चन है आपका, ठीक है। तो इसमें है कि आपका विशेष रूप से ज़रूरतमंद बच्चों की शिक्षा का प्रबंध होना चाहिए, ठीक है। किसके साथ होना चाहिए? दूसरे सामान्य बच्चों के साथ, या फिर विशेष विद्यालयों में विशेष बच्चों के लिए विकसित विधियों द्वारा, या फिर विशेष विद्यालयों में, या फिर विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षकों द्वारा।
तो गाइस देखो, सबसे बड़ी बात है, आप जब भी पेडागॉजी को सॉल्व करते हैं तो आपको बहुत ही रियलिटी में जीना है, ठीक है। बच्चे के प्रकार से सीखना है, कोई भी ऐसी बात आपको नहीं करनी है जिसमें बच्चे का नुकसान हो रहा हो, ठीक है। तो पहली बात है कि आपको अगर ज़रूरतमंद बच्चों को शिक्षा देनी है तो आप अपने दिमाग से सोचिए ना कि किस उन बच्चों को किसके साथ बिठाएंगे, दूसरे नॉर्मल बच्चों के साथ बिठाएंगे ना, ताकि उनको भी ये बात समझ में आ सके कि वो कैसे सीखते हैं। अगर आप स्पेशल, स्पेशल एजुकेशन देंगे, स्पेशल स्कूल्स में पढ़ाएंगे, तो ये कोई बच्चों के तरीके की शिक्षा नहीं होती है, ठीक है। इस वजह से आपके ये तीनों ऑप्शन गलत हो जाएंगे, आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से राइट हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की। क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका कि श्यामपट्ट के शिक्षण सामग्री के किस समूह के अंतर्गत किया जाता है। श्यामपट्ट को शिक्षण सामग्री के किस समूह के अंतर्गत किया जाता है, ठीक है, अंतर्गत किया जाता है। श्रव्य साधन, दृश्य साधन, या फिर या फिर दृश्य श्रव्य साधन, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो देखो श्यामपट्ट, आप अपना दिमाग लगा के सोचिए क्वेश्चंस को, आप खुद इनका आंसर्स दे देंगे। श्यामपट्ट क्या होता है आपका, ब्लैक बोर्ड या व्हाइट बोर्ड, ठीक है। तो आप इसमें कैसे पढ़ते हैं, देख के पढ़ते हैं ना, तो श्यामपट्ट जो है आपका वो किस में आ जाएगा, दृश्य साधन में आ जाएगा, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका कि कक्षा में जो विद्यार्थी प्रश्न पूछते हैं उनके साथ कैसा बर्ताव करना चाहिए। कक्षा के बाद कक्षा के बाद शिक्षक से मिलने की सलाह देनी चाहिए, या फिर कक्षा चर्चा में भाग लेने की प्रोत्साहित करना चाहिए, या लगातार प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, या स्वतंत्र रूप से उत्तर ढूंढने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ठीक है। तो अब आप सभी मुझे बताइए कि इसमें क्या आंसर हो सकता है। देखिए कक्षा में कोई बहुत मतलब कई तरीके के स्टूडेंट्स होते हैं, कुछ क्वेश्चंस पूछते हैं, कुछ नहीं पूछते हैं, ठीक है। तो कुछ जो विद्यार्थी हैं वो क्वेश्चंस ज़्यादा पूछते हैं, तो क्या करना चाहिए आपको, कक्षा के बाद शिक्षक से मिलने की सलाह देनी चाहिए? बिल्कुल नहीं, क्योंकि आपको उनकी क्वेरीज को कक्षा में ही सॉल्व करना है, ठीक है। तो आप ऐसा नहीं कर सकते हैं कि आप क्लास के बाद उनको बुलाएंगे, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ से गलत हो जाएगा। बात करते हैं सेकंड की, कक्षा चर्चा में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, प्रोत्साहित करना चाहिए, लेकिन अगर वो क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो वो क्लास में ही चर्चा में भाग क्यों लेंगे, ठीक है। आपको उनकी क्वेरीज को सॉल्व करना है, इसलिए आपको ऑप्शन नंबर बी यहाँ से राइट गलत हो जाएगा। लगातार प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, ये मेरे को सही लग रहा है। बाकी फोर्थ भी देख लेते हैं। स्वतंत्र रूप से उत्तर ढूंढने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए, बिल्कुल नहीं। अगर वो स्वतंत्र रूप से उत्तर ढूंढ लेंगे तो वो आपसे क्वेश्चन क्यों पूछने आएंगे, है कि नहीं। अगर आप वहाँ पे बैठते हैं बैठे हैं तो आपका पूरा दायित्व तो है कि आप उनकी परेशानियों को या फिर उनके प्रश्नों को ज़रूर हल करें।
इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ से राइट हो जाएगा कि लगातार प्रश्न पूछने के लिए प्रोत्साहित करना चाहिए। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव है आपका कि यदि कुछ विद्यार्थी कक्षा में अध्ययन की चित्तवृत्ति में नहीं है तो आप क्या करेंगे? चित्तवृत्ति का मतलब होता है कि हो सकता है कि कुछ विद्यार्थी ऐसे हैं जो पढ़ना नहीं चाह रहे हैं या फिर पढ़ने का उनका मन नहीं है, तो आप उस वक्त क्या करेंगे उनके साथ? उन्हें अध्ययन के लिए बाध्य करेंगे? देखिए, स्टूडेंट्स को आप किसी भी काम के लिए कभी बाध्य नहीं कर सकते हैं, ठीक है। ऐसा आपने पढ़ा होगा, मैं ऐसा मानती हूँ कि अगर आपका एग्जाम है तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ से गलत हो जाएगा। उन विद्यार्थियों को कक्षा छोड़ने के लिए कहेंगे? बिल्कुल नहीं कहेंगे। मैंने कहा स्टूडेंट के हिसाब से सीखिए, सोचिए आप, ठीक है। उन्हें चेतावनी देंगे कि वे अवश्य अध्ययन करें, नहीं तो आप प्रधानाध्यापक को सूचित कर देंगे? बिल्कुल नहीं, ऐसा भी नहीं है। कोई चेतावनी नहीं दे सकते, कोई दंड नहीं दे सकते, ऐसा कोई भी अधिकार आपको नहीं दिया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी ऑब्वियसली यहाँ से राइट हो जाएगा। और इसे पढ़ के भी देख लेते हैं कि उन्हें उनकी रुचि अथवा अपने विषय के अनुसार रुचिपूर्ण चीज़ें बताएंगे। बिल्कुल, मान लीजिए अब कोई बच्चा है कि उसका नहीं पढ़ने का मन है, तो आप उसके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उसको समझाने के प्रयास कीजिए ना। अगर आप उसको इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग समझाएंगे तो ज़रूर उसका मन वहाँ पे लगेगा। इसलिए आपका ऑप्शन नंबर फाइव का डी यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका कि अल्पवयस्क बच्चों के अधिगम में अभिभावकों की भूमिका कैसी होनी चाहिए? निषेधात्मक या अग्र सक्रिय या फिर संवेदा संवेदनात्मक या फिर उदासीन। तो देखो, अल्पवयस्क जो बच्चे होते हैं उनके अधिगम में जो हमारे पेरेंट्स होते हैं या अभिभावक होते हैं उनको सबसे आगे रहना चाहिए, इसलिए आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ से सही हो जाएगा, अग्र सक्रिय रहना चाहिए। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका कि कक्षा में विद्यार्थियों की रुचि बनाए रखने के लिए एक शिक्षक को उचित है क्या करना चाहिए? श्यामपट्ट का प्रयोग करना चाहिए या फिर चर्चा करनी चाहिए या कहानी कहना चाहिए या फिर प्रश्न पूछना चाहिए? तो आप सभी इसका आंसर बताइए कि कक्षा में विद्यार्थियों को रुचि बनाए रखने के लिए एक शिक्षक को क्या करना चाहिए। मेरे हिसाब से इसका आंसर आप सभी दीजिए, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, इसका आप सभी अगर वीडियो देखते हैं तो आंसर आप ज़रूर मेरे को कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, ठीक है। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो आप ज़रूर बताइएगा, नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर ज़रूर दूंगी, ठीक है। क्लियर है आप सभी को? बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट की। क्वेश्चन नंबर एट है आपका कि परिवार आपका कैसा साधन है? अनौपचारिक शिक्षा का है या औपचारिक शिक्षा का है या गैर औपचारिक शिक्षा का है या फिर दूरस्थ शिक्षा का है? ये आपका आंसर देना है। देखो, परिवार क्या होता है? कोई बच्चा जब जन्म लेता है तो वो सबसे पहले किससे सीखता है? परिवार से ही सीखता है, क्योंकि वो परिवार में ही बड़ा होना सीखता है, ठीक है। तो परिवार हमारे, मतलब आपने पढ़ा भी होगा कि परिवार जो है जो बालक की प्रथम पाठशाला है, ठीक है।
तो आप जो चीज़ें सीखते हैं वो परिवार से सीखते हैं। तो ये जो अनौपचारिक शिक्षा यानी कि जो आप क्या कहते हैं, स्कूल ना जा करके, स्कूल जाए बिना या फिर किताबों से बिना जो शिक्षा सीखते हैं उसे अनौपचारिक शिक्षा कहते हैं, ठीक है। इसलिए आपका परिवार जो है वो अनौपचारिक शिक्षा का साधन है। आपका एट्थ का ए यहाँ से सही हो जाएगा। बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका कि आपको अपनी कक्षा में दो मंदबुद्धि बच्चों को बैठाने के लिए बोला गया है तो आप क्या करेंगे, ठीक है। उन्हें अपने विद्यार्थी के रूप में ग्रहण करने से इनकार करेंगे? बिल्कुल नहीं। विद्यार्थी कैसा भी हो आप इनकार नहीं कर सकते हैं। प्रधानाध्यापक को उन्हें किसी और कक्षा में जो कि मंदबुद्धि बालकों के लिए विशेष रूप से चिन्हित है उसमें बिठाने के लिए बोलेंगे? बिल्कुल नहीं। आपने समावेशी शिक्षा में ऐसी बात पढ़ी होगी कि जो हमारी समावेशी शिक्षा कहती है वो कहती है कि आपको विशेष रूप से जो बच्चे हैं या फिर नॉर्मल बच्चे हैं उन सभी को एक साथ बिठा के शिक्षा देनी चाहिए, ठीक है। तो ये ये भी आपका गलत हो जाएगा। ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की तकनीक सीखेंगे या उपयुक्त में से कोई नहीं? बिल्कुल नहीं। आप ऐसे विद्यार्थियों को सिखाने की अपने अंदर तकनीक ऐसे डेवलप करेंगे जिससे आप उन्हें सिखा सकें, ठीक है। तो नाइन्थ का आपका सी यहाँ से सही हो जाएगा। अब आज का एक आखिरी क्वेश्चन बचा है जिसे हम लोग सॉल्व कर लेते हैं कि एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका क्या अर्थ है आपकी नज़र में, ठीक है। साधन संपन्न होने का क्या मतलब है आप बताइए। तो इसका जो आंसर होगा वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। उसके पास पर्याप्त धन संपदा होनी चाहिए? बिल्कुल नहीं। एक शिक्षक के लिए ये तो बिल्कुल नहीं बताया गया कि उसके पास इतनी ज़मीन जायदाद या फिर कुछ भी होना चाहिए। अधिकारियों से उच्च स्तर से संपर्क होना चाहिए? नहीं। उसे अपने विद्यार्थियों को हल करने की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए या विद्यार्थियों के बीच उसकी प्रसिद्धि होनी चाहिए? बिल्कुल नहीं। इनफैक्ट उसको जो है वो अपने विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए। यहाँ से आपको टेंथ का ऑप्शन नंबर सी यहाँ से सही हो जाएगा। क्लियर है आप सभी को? तो आज हमने दस क्वेश्चंस कर लिए। हमें अब पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बिल्कुल पसंद आया होगा, क्योंकि आज हमने पेडागॉजी के क्वेश्चंस की भी चर्चा की है जो प्रीवियस ईयर में आपके पूछे गए हैं। तो आपको अगर आप इन्हीं छोटी छोटी वीडियोस को वॉच करते रहेंगे तो इससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आप कैसे क्वेश्चन सॉल्व करें, ठीक है। तो वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा और अगर आपको पसंद आता है तो चैनल को क्या ही करना है, सब्सक्राइब करना है, आप सभी को पता है, ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। बाकी आपको बता ही दिया है, आपको परीक्षा प्लस पे बैचेस उपलब्ध कराए जा रहे हैं, आप एक बार डेमो लेके ज़रूर हम लोगों को सेवा का मौका दें दें। आपको जो भी परेशानी है या फिर जो भी क्वेरी है वो आप इन नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में आपको कुछ इंपॉर्टेंट और क्वेश्चंस के साथ। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, ख्याल रखिएगा।